हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Arup है और स्वागत है आप लोगों का फिर से एक बार मेरे YouTube channel share with Arup में। दोस्तों, इन्फ्लुएंसर ये शब्द तो आप लोगों ने सुना ही होगा। अक्सर जो है ये हमारी ज़िंदगी में आजकल जो है बहुत ज़्यादा मतलब इस्तेमाल होने लगा है। लेकिन कभी-कभी कुछ लोग जो है ऐसी हरकतें करते हैं, कभी-कभी जो है लोग लोगों को इन्फ्लुएंस करने के चक्कर में जो है सारी हदों को पार कर देते हैं और इसका जो है खामियाजा है या फिर कह लीजिए इसका जो कीमत है उनको अपनी जान देकर चुकाना पड़ता है। जी हाँ, कुछ ऐसा ही मामला सामने आया है 23 वर्षीय model plus social media influencer plus body builder Odalis Santos Mena के साथ, जो कि मात्र 23 वर्ष की थी और उनको जो है लोगों को इन्फ्लुएंस करने के चक्कर में कहीं ना कहीं जो है उनकी मृत्यु हो गई है। जी हाँ दोस्तों, 23 वर्ष से मैक्सिको के मशहूर model, social media influencer plus body builder Odalis Santos Mena अब हमारे बीच नहीं है और मात्र 23 वर्ष के उम्र में ही उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। और अगर आप उनके इंस्टाग्राम पे अगर उनके फॉलोअर्स देखें तो उनके एक लाख से अधिक फॉलोअर्स है, जिससे आप ये आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनके जो है social media पे जो उनका जो प्रभाव था वो कितने बड़े एक, एक तरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि social media influencer थे। लेकिन, लेकिन उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा क्या कर दिया कि आखिर जो है उनको इतनी कम उम्र में अपनी ज़िंदगी से हाथ धोना पड़ा। तो आइए मैं आपको समझाता हूँ कि उन्होंने ऐसी कौन सी जो ट्रीटमेंट की थी लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए कहीं ना कहीं, जिससे उनकी मृत्यु हो गई है। दरअसल ये घटना 7 जुलाई की है, जब ओडालिस मैक्सिको के एक प्राइवेट क्लिनिक जिसका नाम बताया जा रहा है स्किन पिल क्लिनिक, वहाँ अपनी एक ट्रीटमेंट कराने के लिए भर्ती होती है। अब किस प्रकार की ट्रीटमेंट है ये भी आप समझ लीजिए। दरअसल इस ट्रीटमेंट का नाम बताया जा रहा है Mira Dry. तो अब इस ट्रीटमेंट में क्या होता है, ये एक तरह की जो है सर्जरी है जिसको आप मोटा मोटी तौर पर समझ लीजिए। इस सर्जरी को कराने के बाद ये दावा किया जाता है कि जो है आपके अंडर आर्म्स में जो है बाल नहीं आएंगे, यानी कि जो है आपके बगल में बाल नहीं आएंगे और जो है आपके बगल से पसीने भी नहीं आएंगे। तो इस ट्रीटमेंट के कराने के बाद कुछ ही देर बाद, कहीं ना कहीं इसके ट्रीटमेंट के कुछ देर बाद जो है, ओडालिस की जो है दिल की धड़कन जो है रुक गई थी और धड़कन रुक जाने के कारण जो है उनकी मृत्यु हो गई थी। लेकिन इससे भी अजीब बात यह है कि जो है ओडालिस ने अपने मरने से पहले ही जो है अपने social media पे, अपने social media platform पे जो है इस ट्रीटमेंट का, अ, अ, Mira Dry ट्रीटमेंट के बारे में जो है उसने क्लेम किया था कि ये जो एक जो सेफ ट्रीटमेंट है और इसका जो है ये बहुत ही इफेक्टिव है, इसको कराने के बाद जो है पसीना अंडर आर्म्स में नहीं आता। इसने अपने social media पे जो है, अ, प्लेटफॉर्म में क्लेम भी किया था। तो अब ओडालिस की मृत्यु के बाद कहीं ना कहीं ये मामला सामने आ रहा है कि क्लिनिक द्वारा कहीं ना कहीं ये जो Mira Dry का जो ट्रीटमेंट था ये ब्रांड इंडोर्स किया हुआ था, शायद ये क्लिनिक द्वारा हो सकता है, ये आरोप लगाया जा रहा है। इसके साथ ही विदेशी मीडिया जैसे कि सन टीवी द्वारा ये आरोप लगाया जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो है ट्रीटमेंट में कहीं ना कहीं लापरवाही हुई होगी, तब जाके ओडालिस की मृत्यु हो गई। खैर ये अभी तो है जांच का विषय है, इस पर पूरा जांच चल रहा है, लेकिन मामला तो यही लगता है कि ये जो पूरा मामला है जो पहले से जो है ब्रांड इंडोर्स किया हुआ था कि Mira Dry की, Mira Dry के द्वारा जो स्पॉन्सर किया गया था ये मामला को, तभी ओडालिस ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो है Mira Dry के बारे में उसने प्रचार किया था। तो दोस्तों इसके साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि ओडालिस मैक्सिको की एक जो है बहुत ही जो है फेमस, उसका उनकी जो पर्सनैलिटी थी और जो है वह 2019 में मिस्टर एंड मिसेस हरकुलिस का जो है खिताब भी, टाइटल भी उन्होंने जीता था। तो कहने का मतलब यही है कि इस पूरे स्टोरी का मतलब यही है कि आजकल जो हम अपने सोशल मीडिया की ज़िंदगी में जो कि लोगों को इन्फ्लुएंस करने के चक्कर में हम किसी भी हद तक गुजरने को तैयार हो जाते हैं, अपनी ज़िंदगी के बारे में एक बार सोचते तक नहीं है, कुछ भी करने को तैयार रहते हैं ताकि जो है लोग हमसे जो है इम्प्रेस हो जाए, ऐसा सोचते हैं। और ख़ास तौर पे मैं जो है कुछ लड़कियों के बारे में कह रहा हूँ, कुछ लड़कियाँ ऐसी होती हैं जो इंस्टाग्राम पे जो है लोगों को मतलब फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा मतलब अश्लील हरकतें करती हैं, लेकिन वो अपनी आगे और पीछे के बारे में नहीं सोचते हैं। बुरा मत मानिएगा, ये जो सच है। तो इस तरह के हरकत करने से हम लोग को बचना चाहिए, जो कि एक बार सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, उससे हमारी जो है लाइफ को कितना रिस्क हो सकता है, इसके बारे में हम भूल जाते हैं, जैसा कि ओडालिस ने किया। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी इस पूरे मामले में आपका क्या राय है प्लीज़ मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर पर भी शेयर जरूर कीजिए। और अगर आप हमारे YouTube Channel पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे YouTube Channel को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।